Love Infinite में आप सभी का बहुत बहुत फिर से स्वागत है। न्यू सब्सक्राइबर का भी बहुत स्वागत है, न्यू व्यूअर्स हैं तो भी आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आपको ये वीडियो देखने को मिला और थैंक यू सो मच, आपने इस वीडियो को देखा। और देखते हैं आज हम कि ए एंड बी इन दोनों में से एक को चुनने के बाद आपको एंजल्स क्या आशीर्वाद देते हैं। ये देखने के लिए मैंने ये यहाँ पर ए और बी को डिस्ट्रीब्यूट किया है आ, कि आप या तो ए को चुन लीजिए, जनरल रीडिंग है ये भी ध्यान रख लीजिए, या बी को चुन लीजिए। क्यों? क्योंकि आप, आप जिस इस समय किस सिचुएशन में हैं और उस सिचुएशन में से निकलने के लिए आपको क्या ब्लेसिंग्स मिल रही हैं एंजल्स के थ्रू, ये भी देख लेते हैं। ठीक है, तो एंजलिक कार्ड्स हैं यहाँ पर, तो एंजलिक कार्ड्स में से कोई भी दो कार्ड्स हम निकाल लेते हैं। ठीक है, कौन से निकालें बताइए? ये ठीक है, आपने कहा तो ये निकाल लेते हैं, एंड ये वाला ठीक है, ये निकाल देते हैं। ठीक है, इनको रीड आउट करेंगे कि आपको किस तरह की ब्लेसिंग्स इस टाइम मिल रही है। ध्यान से सोचिए, समझिए और एक गहरी सांस लीजिए और चुन लीजिए ए या बी में से अभी आपकी करंट सिचुएशन। थोड़े से कार्ड निकालेंगे और साथ ही साथ ब्लेसिंग्स भी देख लेंगे कि आपको एंजलिक ब्लेसिंग्स क्या मिल रही है, ईश्वर का क्या आशीर्वाद आज के दिन के लिए आपको मिल रहा है। थैंक यू सो मच, आपने ए को चुना। तो ए में आपके लिए क्या निकल कर आ रहा है, आपकी क्या सिचुएशन है इस टाइम, क्या सोचते हैं आप कि आप लव साइड में या करियर साइड में आपका किस तरह से दिमाग घूम रहा है, किस तरह से चल रहा है, अपनी हेल्थ के बारे में भी सोच रहे हैं, कुछ ऐसा ही चल रहा है आपके मन में, तो देख लेते हैं। तो फर्स्ट कार्ड जस्टिस, वो भी रिवर्स में आया है, in the high priestess, in the death card reverse में आया है, और in the bottom of the deck is queen of wands. काफ़ी खूबसूरत इंसान है आप, हो सकता है आपकी हाइट अप टू सिक्स फीट हो और बहुत ही एनर्जेटिक खूबसूरत इंसान, गेहुआ रंग भी हो सकता है आपका, और बहुत ही एनर्जेटिक जिसे कहते हैं ना, एंथुसियास्टिक, मुझे ये भी करना है वो भी करना है और सब कुछ आता है, स्किलफुल हैं आप, पूरी तरीके से स्किलफुल, पूरा सब कुछ आता है, बहुत सी चीज़ें हैं जो आपको आती हैं। तो आपको ये लग रहा है कि शायद आपके साथ न्याय नहीं हुआ है, इस तरह की फीलिंग्स आपको आ रही हैं। हो सकता है आपके रिलेशनशिप में कुछ ना कुछ गड़बड़ चल रही हो जो कि आपको पसंद नहीं आ रही हो, और कुछ भी ऐसा गलत हो सकता है, कुछ नेगेटिव आपके ख़िलाफ़ आपके ही घर वालों ने या आपके फैमिली मेम्बर्स ने कुछ ऐसा कह दिया हो कि आपको समझ नहीं आ रहा कि अब आपको क्या करना चाहिए, ठीक है ना। और जिस वजह से आप पूरी तरह से अकेले भी पड़ गई हैं या अकेले पड़ गए हैं, आपको लगता है कि सारी ज़िंदगी शायद ऐसे ही जाएगी, और अब तक आपने जितना रोया रोना था ना वो आप रो चुके हैं। इतना रोने के बाद अब आपको ये लगता है कि जो होगा सो अच्छा हुआ, अब मुझे कुछ अकेले ही गुजारना है जीवन, तो मैं अकेला ही कर लूँगा सब कुछ। तो ईश्वर आपको हर तरह की आ, हर तरह की खुशियों से आपने, ईश्वर ने आपको नवाज़ रखा है, हर तरह की स्किल से नवाज़ रखा है कि हाँ ये भी आता है आपको करना, वो भी आता है। हर तरह के काम आप कर लेते हैं, घर के, बाहर के, हर तरह के, बहुत अच्छी तरीके से कि लोग भी हैरान हो जाते हैं कि इतना सब कुछ तुम्हें कैसे आता है और कहाँ से सीखा। तो आपके अंदर ही इनबिल्ट है, आपके अंदर स्किल है, आप किसी भी चीज़ को बहुत अच्छे से कर पाते हैं। आप बॉयज़ भी बॉयज़ भी हैं तो अगर आपको किचन में काम दिया जाए तो आप काम भी आप किचन का बहुत अच्छी तरीके से बना लेते हैं, पका लेते हैं तो दूसरे भी हैरान हो जाते हैं, आपकी फ़ीमेल फ्रेंड्स भी हैरान हो जाते होंगे, इतना अच्छा बनाना पकाना कैसे सीखा, कहाँ से सीखा। बस थोड़ा बहुत यहाँ वहाँ से भी हो जाता है, कुछ अपना आइडिया, एक अंदरूनी एक शक्ति होती है ना, जो सोल कहती है कि भाई पराठे को इतना पकाना है, तो इस तरह की स्किल भी आपके अंदर है। और ऐसे ही अवेयरनेस आपको दुनिया के बारे में भी है कि कौन सा इंसान कैसा है, सामने वाले की सोल को भी देखकर आप पहचान जाते हैं कि ये इंसान किस तरह का है, किससे कितनी बात करनी चाहिए, किससे नहीं। इतना क्योंकि आपने अपने अंदर की डार्कनेस को देखा है, अपनी डार्कनेस को देखा है, आपने बहुत सारी डेथ्स देखी हैं। इन डेथ्स के बाद अब आपके अंदर कुछ नया परिवर्तन हो रहा है। बहुत कुछ अकेलापन आपने इसी वजह से देखा है क्योंकि बचपन से लेके अब तक आपने अपने छोटों का और बड़ों का भी अपने सामने डेथ देखी है। हो सकता है ये आपको रेजोनेट करे भी नहीं भी करे, तो इतना सीरियस मत होइएगा, ये जनरल रीडिंग है, ये देख लीजिएगा। हो सकता है आपको रेजोनेट करे तो अच्छी बात है। तो बात ये है कि अगर ये सब हो रहा है आपके साथ तो आप एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी बनकर उभरे हैं और आपको एंजल्स की ब्लेसिंग्स भी मिल रही है। आप बच्चों को भी बहुत अच्छी तरीके से प्यार करते हैं, संभालते हैं और बच्चों से रिलेटेड कुछ काम करते होंगे, डांस, ड्रामा, हीलिंग होती है ना बच्चों की भी, तो इस तरह का, और ट्यूशन्स, सिंगिंग, इस तरह का कोई काम जो क्रिएटिव भी है और बच्चों से रिलेटेड है, इस तरह के काम में आप अपने आप को डुबाए रखते हैं। या बच्चों से रिलेटेड ये भी कह सकते हैं कि उनके लिए, बच्चों के लिए कोई स्टोरीज़, स्टोरी राइटिंग या पोएम राइटिंग, कुछ इस तरह का करना आपको बहुत पसंद आता है। और बहुत ही मुश्किलों से आप जो जूझ के निकले हैं तो इसके लिए आपको जो ब्लेसिंग मिलती है वो है number fourteen, a blessing on a friendship. ठीक है, नंबर फोर्टीन नंबर फाइव को बताता है, जो कि एक बहुत ड्रास्टिक मेजर चेंज को बताता है। मेजर चेंज होने वाला है आपकी लाइफ में, वो भी बहुत पॉजिटिव। यहाँ पे यूनिकॉर्न देख रहे हैं आप और एक खूबसूरत लेडी देख रहे हैं जो कि शांत है और लेकिन दूर तक उसकी निगाहें टिकी हुई हैं कि उसे कहाँ तक जाना है और क्या करना है। तो ये कार्ड उस फ्रेंडशिप के लिए ब्लेसिंग है जिसमें आप अपना बेस्ट सेल्फ निकाल कर लेकर आने वाली हैं, जिस फ्रेंडशिप ने आपको बहुत अच्छा और बुरा दोनों तरह के समय दिया है।
ईश्वर करे कि आपकी जो फ्रेंडशिप है उसको इतनी खुशी और ताकत मिले कि जिससे कि आपको किसी भी तरह की ठेस ना पहुंच पाए, है ना। आप बहुत ही ज़्यादा ईमानदार हैं, बहुत ही इंट्यूटिव हैं और अपने काम में बहुत ही काइंडनेस वाला आपका बिहेवियर है, बहुत ज़्यादा लॉयल रहती हैं आप अपनी दोस्ती में भी। तो अगर आपको इतना लॉयल रहती हैं कि दूसरे आपका फ़ायदा भी उठा लेते हैं आपके इस नेचर का और सोचते हैं कि इनके साथ तो कैसा भी बिहेवियर कर लो ये शांत ही रहेंगे। लेकिन यही ब्लेसिंग आपको मिल रही है कि आप बहुत ज़्यादा ब्राइट एंड ब्लेस्ड जीवन जिएं और हर मुसीबत में आप एक माइलस्टोन बनकर साबित हों कि आपको ये, आप अपने जीवन से ही खुश रहें और आपके साथ साथ दूसरे भी आपसे प्रेरणा लेते रहें। थैंक यू सो मच अगर आपने A को चुना तो। And welcome to the B. आपने B को चुना है और आपको ब्लेसिंग्स भी मिलती हैं। देखिए आपको ब्लेसिंग क्या है, blessing for a mother, a blessing for a mother. Angels please बताएं अभी आपकी क्या सिचुएशन है। बहुत ज़्यादा कार्ड्स नहीं निकालेंगे हम, अभी देखते हैं। आप जिनके बारे में सोच रहे हैं वो काफ़ी थोड़ा सा, हाँ, bottom of the deck the magician. देखिए कोई ना कोई है ऐसा आपके घर में, परिवार में कि आपको ऐसा लगता है कि इन्होंने लाइफ हेल कर दी या कुछ, कुछ इस तरीके से कि हालत ख़राब हो रखी है, ये वाली बात है कि जिनकी वजह से हालत ख़राब हो गई जिसे कहते हैं। कोई लेडी है या कोई, आ, कोई मदर फिगर हो सकती हैं, बड़ी सिस्टर हो सकती हैं आपके या आपके पर्सन की, जिन्होंने आपकी लाइफ इस तरह से बना दी है कि आप समझ नहीं पाते हैं कि क्या होगा क्या नहीं होगा, क्या करना चाहिए लाइफ में। तो अभी आपकी सिचुएशन यही मुझे समझ में आ रही है, जनरल रीडिंग है ये, ध्यान रख लीजिएगा कि आप जिनसे प्यार करते हैं या जिन्हें चाहते हैं या जो आपके spouse हैं जिनके साथ ही आप रहना चाहते हैं, वो काफ़ी खड़ूस टाइप के हैं, अड़ियल टाइप के हैं, छुपाने वाले हैं, सही बात नहीं करते हैं। ठीक है, बाहर से बहुत अच्छे स्मार्ट और हैंडसम बने रहते हैं, लेकिन अंदर से उनके अंदर थोड़ी सी जेलेसी भी है, बहुत एनवी भाव रखते हैं, जलन का भाव रखते हैं, इवन आपसे भी, आपसे भी जलन का भाव रखते हैं। तो आपको ये बात बिल्कुल भी गवारा नहीं होती कि इस तरह के पर्सन के साथ आप किस तरह से निभाएंगी या निभाएंगे, ऐसा आपको लगता है। आ, ये लेडी भी हो सकती है ना, लेडी भी ऐसे करती हैं। तो ये मैं यहाँ पर बात आ रही है, अगर आप एक मेल देख रहे हैं तो आपके लिए यही आ रहा है कि आपका पर्सन, आपकी पर्सन या कि इसी तरह की होंगे और आप सोच रहे हैं कि इस रिश्ते में मैं कैसे जाऊँ इतने आगे तक, मुझे बहुत दूर तक जाना है, बहुत आगे देखना है, लेकिन मुझे कोई रास्ता ही नहीं दिखाई दे रहा।
मैं कैसे इस रिश्ते को आगे बढ़ाऊँ। बहुत से लोग बहुत कुछ कहते हैं कि नहीं बस करो, ये रिश्ता यहीं पर स्टॉप करो, वो ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी मुझे समझ नहीं आ रहा है, मैं करूँ तो क्या करूँ, मेरा दिल उसी पर आता है। ऐसे ही अगर आप लेडी हैं तो आपको भी ऐसा ही लगता होगा, नहीं मुझे तो पसंद वही आ रहा है, मैं क्या करूँ। कहीं आप ये भी थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा कि कहीं आपकी पसंद ये सिर्फ आ, वो तो नहीं है, फिज़िकल पसंद तो नहीं है, क्योंकि वो देखने में बहुत स्मार्ट है, हैंडसम है, जैसे कहते हैं ना, हैंडसम है, फिज़िकल फिज़िक जो उनकी बहुत अच्छी है। अगर वो लेडी हैं तो भी आप सोचते हैं हाँ ऐसी हूर परी तो मैंने कहीं देखी नहीं, और आप भी अगर ऐसे देखते हैं तो आप कहते हैं ऐसा हीरो तो मैंने देखा ही नहीं, होना तो मेरा ही चाहिए ये। अगर ये ऐसा है तो ये समझ लीजिए कि ये आपकी थोड़ी सी फिज़िकल अपीयरेंस पर आप जा रहे हैं, तो इस चीज़ से हट कर देखें, क्योंकि इंसान एक शरीर नहीं है, शरीर से ऊपर है जो कि सोल है। आप इस, उस, उस इंसान की सोल के अंदर झांक कर देखिए कि वो क्या है। तो आपको बहुत दूर तक नहीं जाना है या नहीं, ये आपके ऊपर बात है कि आपको कैसा सोच, सो क्या सोच है आपकी, क्या नहीं है, क्या करना चाहिए। तो क्योंकि आप देख लीजिए, आप और आपके पर्सन के बीच में भी कुछ ना कुछ पंगा चलता रहता है, कोई ना कोई बड़ी सिस्टर या कोई बहन आपकी या उनके पर्सन की, आपके पर्सन की, इस तरह से आती हैं इस रिलेशनशिप में, जिससे कि आपको आप बंधा हुआ फील करते हैं, आप एक भी स्टेप आगे नहीं बढ़ा पाते हैं। तो यहाँ पर आपको ब्लेसिंग मिल रही है डिवाइन की तरफ से, blessing for a mother. Mother मतलब माँ। अब ज़रूरी नहीं है कि आप एक माँ ही हो, और ये भी ज़रूरी नहीं है कि ये माँ बनने की ब्लेसिंग है। ये ब्लेसिंग ये है कि ये एक, एक सेक्रेड और चैलेंजिंग पाथ को समझने की, क्योंकि माँ बनना है एक सेक्रेड, एक पवित्र रास्ता है, है ना। कष्ट होता है, शारीरिक कष्ट बहुत भयंकर होता है, बहुत ही भयंकर, ठीक है। उसके बाद भी मदर बनने के जैसे ही मदर वो बनती है एक स्त्री, तो उसको उसके आंखों से आंसू आते हैं। क्यों क्यों? क्योंकि उस, उसके जैसा कोई एहसास ही नहीं है, उसके जैसा सुंदर दिव्य एहसास कोई है ही नहीं। तो अगर मान लीजिए, चलिए कोई बात नहीं, आपके अभी बच्चे नहीं हैं, आप अनमैरिड हैं या अभी बच्चे नहीं हैं, कोई बात नहीं, आम, तो ये आपके अंदर के लिए, अपनी अंदर का मदर को नर्चर करना बताता है। ये आपको ब्लेसिंग ये दे रहा है कि आप अपने अंदर की मदर को जगाएं। आप हर समय किसी मदर का ही साथ ना ढूंढें, और ना ही अगर मान लीजिए नहीं भी बन पा रही हैं आप माँ, तो ये मत सोचिए कि मैं माँ नहीं बन पाई। इसके लिए इतना रिग्रेट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि डिवाइन जो देता है वही हमारे लिए सही होता है। तो जो जैसा है, इसीलिए मैं कहती हूँ ना, हर समय एक्सेप्ट कीजिए, जैसी भी आपकी सिचुएशन है उसको एक्सेप्ट कीजिए, क्योंकि हो सकता है नहीं हो आपकी लाइफ में इस तरह, आपकी डेस्टिनी में कि आपका माँ बनना। ये बोलने सुनने में अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, जो है जो सच है, सच को सुनना तकलीफ़ देह है, उसको पचाना उतना ही ज़्यादा तकलीफ़ देह है। तो कोई बात नहीं, अगर आपने सच का सामना करने की शक्ति है तो फिर आपको हर तरह की इम्परफेक्शन को भी सीखने की क्षमता होगी, समझने की, उसको एक्सेप्ट करने की। हर कोई परफेक्ट नहीं है इस जीवन में, इस धरती पर, इस प्यारी भूधरा पर कोई भी परफेक्ट नहीं है। तो जब कोई भी परफेक्ट नहीं है तो हम ये क्यों कहें कि हम ही इम्परफेक्शन है, सबका तो सब होता है। नहीं, सबके पास सब कुछ नहीं होता है, सबके पास सब कुछ नहीं होता है। कुछ ना कुछ आ, कमी ईश्वर हमारे लिए छोड़ ही देता है ताकि हम कुछ सीखें, आध्यात्म की ओर जाएं। अगर हमें सब कुछ ही मिल जाए तो हम आध्यात्म की तरफ कैसे बढ़ेंगे, है ना। तो यही ये समय आ गया है, यही ये आपको ब्लेसिंग मिल रही है कि अब आपको सहारे की ज़रूरत नहीं है। ना तो आप किसी माँ का सहारा ढूंढिए, ना ही आप अपने लिए किसी बच्चे का सहारा ढूंढिए। अगर नहीं है तो इट्स ओके, ये आपके, आपकी किस्मत में है। अब आपको करना क्या है कि बस आप अपने आप को जॉयफुल रखें, जितना हो सके जॉयफुल रखें। और अगर ये रिश्ता आपको सही नहीं लगता है तो उससे बाहर निकलें, किसी भी तरह से बाहर निकलने की कोशिश करें या फिर उसे सुधारने की कोशिश करें। हर चीज़ में टाइम लगता है, कोई भी रिश्ते को बनाने में और फिर वापस उससे खींच के बाहर निकलने में भी टाइम लगता है। तो प्लीज़ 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 अपने समय को पूरी तरीके से सदुपयोग करें, इधर उधर ध्यान ना भटकाएं। रिश्ते को बनाना है तो पूरा समय दें और उस रिश्ते से निकलना है तो पूरी प्लानिंग के साथ करें। Thank you so much and wish you all the best.